Hello friends, welcome to my channel. मेरे किचन में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप सबके लिए पालक की बहुत ही मज़ेदार रेसिपी लेके आई हूँ। पालक की ऐसी रेसिपी है जिन्हें पालक खाना ना पसंद हो वो भी पालक खाना पसंद करेंगे। तो चलिए आज की रेसिपी स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्किप बिल्कुल भी ना करें, पूरा देखें और लाइक तो ज़रूर करें। आप लोग वीडियो देखते हैं, लाइक नहीं करते, वीडियो को देखते तो हैं पर लाइक नहीं करते। तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट करने के लिए लाइक, आपका लाइक मेरे लिए बहुत ज़रूरी है। तो एक लाइक ज़रूर दे और कमेंट करें और फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। तो यहाँ पर मैंने आधा कप दही लिया है और ये खट्टी दही है और ये काफ़ी गाढ़ी है। तो अगर पानी वाला दही ले रहे हैं तो आप एक कप लें, अगर गाढ़ी है तो आधा कप लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे दो चम्मच बेसन। तो मैंने बड़े चम्मच से दो चम्मच बेसन लिया है। अब इसे हम एक बार अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। पानी अभी नहीं डालेंगे क्योंकि दही जो है ना बहुत गाढ़ी है। अगर अभी डाल देंगे तो गांठें खुलेंगी नहीं। अगर हम अच्छे से फेंटेंगे नहीं तो उसमें गांठें रह जाएगी, फिर वो कढ़ी में दाने दाने से आएगी। तो देखिए मैंने दही और बेसन को अच्छी तरीके से फेंट लिया है। अब इसमें हम डालेंगे पानी। तो मैं यहाँ पर पहले एक कप पानी ले रही हूँ और इसे डालकर अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। मिक्स करना बहुत ज़रूरी है। कढ़ी हमें पूरा स्मूथ सिल्की चाहिए, तो कोई भी गांठें ना हो, लम्स ना हो, इस बात का ध्यान रखें आप। और इसमें इसी के साथ हम नमक डालेंगे। नमक स्वाद अनुसार ही डालेंगे। मैं इसमें पानी अभी और ऐड करूँगी तो इसलिए मैंने नमक थोड़ा सा एक्स्ट्रा लिया है, आप अपने स्वाद के अनुसार ऐड करें। अब इसमें हम डालेंगे एक छोटी चम्मच लाल मिर्ची पाउडर। आप यहाँ पे हरी मिर्ची भी यूज़ कर सकते हैं, हरी मिर्च का पेस्ट भी। अब इसी के साथ इसमें आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। तो अब इसमें हम डाल देते हैं पानी। पानी हमें कितना डालना है, पहले सबसे पहले मैंने एक कप डाला था, दूसरा कप, तीसरा कप और ये चौथा कप। तो मैंने टोटल चार कप पानी लिया है। आधा कप दही, दो चम्मच बेसन और चार कप पानी लिया है। और इसे अब अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। अब इसे रखते हैं साइड में। चलिए तड़का लगाते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई लिया है और उसमें डालेंगे तीन चम्मच तेल, दो से तीन लौंग, जीरा और बारीक कटा हुआ अदरक। तो मैंने यहाँ पर आधी छोटी चम्मच जीरा और एक छोटी चम्मच बारीक कटा हुआ अदरक लिया है। अगर आप लहसुन खाना पसंद करते हैं तो यहाँ पर लहसुन भी बारीक कट करके डाल सकते हैं। और थोड़ा सा अदरक को हम भून लेते हैं और इसी के साथ हम इसमें डालेंगे सूखे मसाले। तो मैं यहाँ पर पहले हल्दी धनिया ले रही हूँ, सॉरी मैंने धनिया पाउडर लिया है और एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर लिया है। और इसे डालने के बाद अब इसमें हम डालेंगे पालक। तो मैंने एक गड्डी पालक को अच्छे से साफ़ करके बारीक कट करके लिया है। तो यहाँ पर पालक को आप बारीक कट करके ही ले। अगर आप मोटे मोटे कट करेंगे तो वो क्या होगा ना, गुच्छे जैसे आएंगे जब आप खाएंगे ना तब। तो इसलिए आप जितना हो सके पालक को बारीक कट करके ले। अब इसमें थोड़ा सा नमक मैं डाल रही हूँ और थोड़ी सी हल्दी।
क्योंकि मसाले तो मैंने दही में ऐड कर दिया है, तो इसमें बहुत थोड़ा थोड़ा मैंने ऐड किया है। और इसे थोड़ा सा हम पका लेंगे एक से आधा मिनट के लिए, जब तक पालक सॉफ्ट ना हो जाए। और देखिए पालक हमारा सॉफ्ट हो गया है। तो दही का मिक्सचर डालने से पहले अच्छी तरीके से हिला ले, क्योंकि नीचे बेसन जो है नीचे बैठ गया होगा, तो उसे अच्छी तरीके से हिला ले, उसके बाद ही आप उसे कढ़ाई में डालें। तो देखिए मैंने दही डाल दिया है, दही और बेसन का मिक्सचर डाल दिया है। अब हमें क्या करना है, एक अच्छा सा उबाल आने देंगे। तो अभी यहाँ पर आप फ्लेम को हाई रखें और यहीं पर आप इसे छोड़े नहीं, क्योंकि ये दूध की तरह उबल के बाहर भी गिर सकता है। तो इस इसलिए आप यहाँ पे खड़े रह के इसे अच्छी तरह एक उबाल आने के बाद फ्लेम को लो करेंगे और इसे अच्छा सा पकने देंगे। और इसे खुले में ही पकाना है, ढक के नहीं पकाना है। आप देखिए ये कढ़ी एक बॉयल आ गया है और मैं इसे एक बार इस तरीके से चला देती हूँ और फिर फ्लेम को हम लो कर देंगे और इसे 10 से 12 मिनट के लिए कम आंच पे पकने देंगे। कढ़ी जितना अच्छा पकेगा कढ़ी हमारी उतनी अच्छी बनेगी, टेस्टी बनेगी।
तो चलिए कढ़ी हमारी पक रही है, इसे हम पकने देते हैं कम आँच करके। तब तक हम पकौड़े की तैयारी कर लेते हैं। तो पकौड़े के लिए मैंने एक बोल लिया है और उसमें दो चम्मच बारीक कटा हुआ पालक लिया है। मैंने सिर्फ पालक के पत्ते लिए, डंडियाँ नहीं ली है। अब इसमें हम डालेंगे दो चम्मच कटा हुआ प्याज, एक चम्मच बेसन, नमक, हल्दी, मिर्च, ये सब अपने स्वाद के अनुसार ऐड कीजिए और इसे अच्छे से मिक्स कीजिए। तो यहाँ पर पहले सूखा ही मिक्स करेंगे, अगर लगे तो हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। तो देखिए मुझे यहाँ पर बेसन थोड़ा सा कम लग रहा है, तो मैं यहाँ पर एक चम्मच और बेसन ले रही हूँ। और आप देख सकते हैं पालक ज़्यादा ही दिख रहा है, प्याज दिख रहा है, बेसन कम ही दिख रहा है। तो मैं यहाँ पर एक चम्मच और बेसन ले रही हूँ और थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसे अच्छा सा मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए हमारा पकौड़े के लिए घोल तैयार हो गया है। घोल हमें लिक्विड नहीं बनाना है, कुछ इस तरीके से बनाना है, मैं आपको दिखा देती हूँ। इसके छोटे-छोटे बॉल्स टाइप हमें बनाने हैं। तो इस तरीके से आप गीले हाथ थोड़ा सा कर ले या फिर तेल लगा ले, इस तरीके से छोटे-छोटे बॉल्स बना के तैयार कर लेंगे।
तो इस तरीके से मैंने छोटे-छोटे से बॉल्स बना के तैयार कर लिए हैं। चलिए इसे गरम तेल में हम फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पर तलने के लिए मैंने अपन पैन को यूज किया है। आप ये पैन अगर आपके पास है तो इसमें फ्राई कर ले, क्योंकि कम तेल में भी हमारा काम हो जाता है। अगर नहीं है तो आप नॉर्मल जैसे डीप फ्राई करते हैं कढ़ाई में, पैन में इसे फ्राई कर सकते हैं। तो एक तरफ से फ्राई हो गया है, अब इसे हम पलट के दूसरी तरफ से भी गोल्डन ब्राउन होने तक तल लेते हैं। और इसमें बनाने से क्या होता है, कम तेल में हमारा काम हो जाता है और मुझे थोड़ा सा ही बनाना है, ज़्यादा पकौड़े नहीं बनाने हैं, तो आप ये यूज कर सकते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पर पकौड़े फ्राई कर लिए। कलर, कलर आप देख सकते हैं, बहुत प्यारा कलर आया है पकौड़े का। तो इसे रखते हैं साइड में। अब कढ़ी को भी हम चेक कर लेते हैं। तो देखिए पहले हमारी कढ़ी कितनी पतली दिख रही थी, फटी फटी सी दिख रही थी, लेकिन जैसे आप इसे पकाएंगे ना, इसकी खुशबू, अगर आप दही खट्टी ले रहे हैं तो कढ़ी की खुशबू से आप पहचान जाएंगे कि कढ़ी हमारी पक के तैयार हो गई है। तो अब तैयार कढ़ी के ऊपर थोड़ा सा तड़का लगाएंगे। तो मैंने यहाँ पे गरम तेल में थोड़ी सी लाल मिर्ची डाली है और इसे इसके ऊपर हम डाल देंगे।
और ये हमारी कढ़ी तैयार हो गई है सर्व करने के लिए। तो चलिए हम कढ़ी को सर्व कर लेते हैं। और यहाँ पर मैंने सिर्फ लाल मिर्ची और तेल का तड़का लगाया है, आप लहसुन का भी अदरक का भी तड़का लगा सकते हैं। तो कढ़ी तैयार हो गई है। चलिए अब इसके ऊपर हम पकौड़े भी डाल देते हैं। आप चाहे तो पकौड़े डायरेक्ट कढ़ी में डाल के बॉईल भी कर सकते हैं, लेकिन जब आपको खाना हो तभी आप कढ़ी इसमें ऐड करें और उसके बाद ही आप सर्व करें तो बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। क्या होगा, पकौड़े बहुत सॉफ्ट हैं और जब आप खाएंगे ना ऊपर से डाल के तो क्रंची क्रंची अच्छा लगता है। तो मैं इस तरीके से सर्व करती हूँ, आपको जैसा पसंद हो आप उस तरीके से सर्व करें। और कढ़ी को आप चावल के साथ खाएं, रोटी के साथ खाएं, जिस तरीके से खाएं बहुत अच्छी लगती है कढ़ी। और वीडियो को पूरा देखें, प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। आपका लाइक शेयर कमेंट मेरे लिए बहुत मायने रखता है, तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट करने के लिए लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। Bye bye.